इस वीडियो इस वीडियो इस वीडियेट ओपन टेस्ट फाइव जो की इस वीकेंड हम करवा रहे हैं ओके विंडो टेस्ट की ओपन हो जाएगी तेन एम 12 अक्टूबर को और क्लोज होगी 13 अक्टूबर को रात को 10 बजे सुबह 10 बजे सेटर्डे स्टार्च हो जाएगा विंड़ो ओपन हो जाएगी और संब्ध को 610 बजे विंडव क्लोज हो जायएगी तेस्ट की और इस बार EE के लिए सेपरेट टेस्ट है ME और CE के लिए भी separate test है तो in total 4 test है हर branch के लिए अलग-अलग test है इससे पहले क्या हो रहा था कि E E और E C में जो common subject था उसका test हम करवा रहे थे और ME और CE में जो common subject था उसका करवा रहे थे लेकिन इस बार ऐसा नहीं है इस बार अलग-अलग subjects है हर branch के लिए तो syllabus देख लो for electrical हमने जो डाला है subject वो है electrical machines प्लस maths और aptitude तो रहे गए रहेगा क्या है कि students maths और aptitude को बहुत lightly लेते हैं बट maths और aptitude 30 number के आते हैं हर gate में मतलब और ये मुफ्त के number होते हैं 30 number maths आसा आता है और aptitude से पता नहीं क्यों students इतना भागते हैं aptitude तो वैसे भी easy रहता है बस तुम्हें practice करनी है तो date मैंने तुम्हें बता दी है window और देढ़ घंटे का test होगा 70 marks का test है तुम्हारे जो technical subject हैं उसके 20 question आएंगे maths के 10 question और aptitude के 10 question और ये एक free open test है जैसे कि पिछले open test है ठीक है results आजाएंगे 14th October यानि मंडे को सुबा साड़ी से लिए for easy, सारी details same है बस जो subject है जो technical subject है वो electronics and communication में है communication systems और nats और aptitude तो रह गए नहींगा बाकी सब details same है कोई difference नहीं है उसमें 1.5 घंटे का test होगा, 70 मांक का test है और 20 question technical subject से होगा for mechanical इस पार जो technical subject है वो है thermodynamics और again वोई core जो technical subject है उसके 20 question है और math सराप्ती के 12 questions है test timings और test window बिल्कुल सेम है and for civil engineering उनका जो technical subject है इस बार included वो है environmental engineering रहेंगे, okay तो यह details थी पिछले चार open test total 17,500 बच्चे दे ही चुकिया है तो अगर अभी तक तुमने कोई open test नहीं दिया है यह सोचके कि अरे यार यह subject में रेडी नहीं है test दे के क्या करूँगा तो यह बिल्कुल ही गलत सोच है जितना भी आता है तुम्हें उतना उतनी knowledge से test को attempt करो हमेशा test से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है क्या पता कोई नया question मिल जाए तुम्हें कि ऐसा ही कुछ मिलते जूलते concept पे वो question गेट में आ जाए तो यह मत सोचो कि तुम्हारे marks कितने आएंगे अगर बाईचांस तुम्हें prepare नहीं किया prepare किया well and good बढ़िया से revise करके test दो अगर नहीं किया तो भी test दो उससे पता लएगा तुम्हें कि कहां किस topic में तुम्हें improvement चाहिए तो इस weekend open test 5 note कर लो ठैंक्स, all the best झाल